नमस्कार दोस्तों, YT Manoj Kumar की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के डिफेंस डील के न्यू टॉपिक में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे न्यू अपडेट के साथ जो कि आ रहा है YT Manoj Kumar की यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे नाटो देश के साथ भारतीय वायुसेना का युद्धाभ्यास जो कि शुरू हो चुका है, इसमें भारत को क्या बेनिफिट हो सकता है। साथ ही साथ ये जानेंगे फ्रेंड्स कि आगे जाकर भारत को एक्सरसाइज ओरिनो कैसे सही वे से काम देगा। साथ ही साथ ये जानेंगे इस एक्सरसाइज करने के बाद पड़ोसी देश में कितना दबदबा बना रहेगा, साथ ही साथ भारत का इसमें क्या बेनिफिट रहेगा। आगे ये भी जानेंगे फ्रेंड्स कि आने वाला 2 से 4 साल में भारतीय एयरफोर्स कहाँ से अपने आप को प्रूव कर रहा है, वो सारा डिटेल आज के इस टॉपिक में चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, देर ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स की एक टुकड़ी फ्रांस में इस समय नाटो देश के साथ युद्धाभ्यास कर रही है। भारतीय वायुसेना के अलावा वहां पर नाटो देश में शामिल Germany, Greece, Italy, Netherland, Britain, Spain और अमेरिका की वायुसेना भी यहाँ पर भाग ले रहे हैं। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर युद्धाभ्यास में फ्रांस की न्यू अपडेट के साथ जो आ रहा है, यहाँ पर France air and space force FASF in Motel de Marana France में ये युद्धाभ्यास हो रहा है, जो फ्रांस इसको तैयारी कर रहा है मूल रूप से। उसके बाद यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर सेकेंड अपडेट में युद्धाभ्यास का नाम यदि हम बात करेंगे एक्सरसाइज ओरिनो दिया गया है। यह 17 अप्रैल से शुरू हुआ है, 5 मई 2023 तक चलेगा। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर इस अभ्यास में IAF की 4 राफेल फाइटर जेट जो कि 2 C-17 यहाँ पर अवेलेबल हुआ है, यानी कि भाग लिया है। जहां पर बात करूंगी Rafale fighter jet, 2 C-17 Globemaster III heavy light aircraft and 2 II 78 aircraft and 165 Armina hub include हुआ है। तो राफेल जेट्स यहाँ पर इंडियन एयरफोर्स के तहत अपना न्यू अपडेट और न्यू मुकाम वहाँ पर दिखा रहा है, जहाँ पर फ्रांस के समेत काफ़ी जो देश यहाँ पर जड़ित हुए हैं वो इस चीज़ को देखकर इंडिया का शाबाश कर रहे हैं। तो इस हिसाब से बात करेंगे 165 वायु सैनिक शामिल भी हुआ है भारतीय वायुसेना में शामिल राफेल जेट्स के लिए यह पहला विदेशी अभ्यास होगा। तो फ्रेंड्स, उसके बाद जो अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, यदि मैं बात करूँ इस अभ्यास के दौरान होने वाली भागीदारी में उन देशों की वायुसेनाएं से सर्वोत्तम कार्य प्रणाली को शौकीन लिया गया है ताकि भारतीय वायुसेना की कार्यशील तथा घरेलू और समुद्री से होगी। यदि मैं बात करूं ऊपर जिन देशों के नाम आप लोगों को मैंने बताया उनमें भारत को छोड़कर सभी न्यू अपडेट जो न्यू देश यहाँ पर है, यदि मैं नाटो देश की बात करूँ, members of the North Atlantic Treaty Organization यानी कि नाटो की हम बात करेंगे तो कहीं ना कहीं नाटो यहाँ पर काफ़ी दूर से अपडेट है, अपने आप को परिचालित किया है। उसके बाद यदि हम बात करेंगे फ्रेंड्स, इस साल 4 युद्धाभ्यास के युक्ति में वायुसेना है, तो इस साल 4 युद्धाभ्यास कर चुके हैं वायुसेना की कौन सी वो युद्ध है, कहाँ कहाँ भारत ने यहाँ पर काम किया है, यानी कि अपना युद्धाभ्यास दिखा है, पराक्रम दिखा है। तो जो अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पर भारतीय वायुसेना इस साल अब तक 4 विदेशी युद्धाभ्यास में भाग लिया है। जहाँ तक मैं बात करूँगी संयुक्त अरब अमृतसर में यहाँ पर भारत ने युद्धाभ्यास किया था, एक्सरसाइज ऑफ कोबरा वॉरियर किया था विथ डिफरेंट फ्लैग में, ब्रिटेन में भी यहाँ पर किया था, जापान में भी किया था फास्ट एक्सरसाइज। उसके बाद वीर गार्डन्स <coughs> सेकेंड एक्सरसाइज में, यहाँ पर सिनोमिराटस में। तो उसी हिसाब से आप देखेंगे तो हर देश में कहीं ना कहीं हर एक कंट्री में भारत अपना युद्धाभ्यास, अपना पराक्रम दिखा रहा है। इससे क्या बेनिफिट हो रहा है, आने वाला दिन में कभी भी कोई इमरजेंसी होता है भारत दूसरे देश यानी पड़ोसी देश को सहायता करता है और उस हिसाब से आने वाले दिन में कुछ भी इशू ऐसा होता है हमारे देश में, कोई भी स्थिति होती है तो उस हिसाब से पड़ोसी देश भी भारत को सहायता करेंगे। तो यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा समझौता हुआ है। तो अब हम जानते हैं कि फ्रेंड्स जो अब ये जानेंगे कि अब ये जानते हैं कि भारतीय वायुसेना की जो विमान युद्धाभ्यास में गया है उनका ताकत क्या है, क्यों चुना गया है। जैसे मैं बताऊंगी एयरफोर्स के पास काफ़ी सारे न्यू तकनीक, new weapon system, new Rafale, new jet fighter available है, बट चारों को आखिरकार क्यों चुना गया, इसमें क्या बेनिफिट हो सकता है भारतीय एयरफोर्स को, वो भी बताएंगे। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स यहाँ पर IAF यानी कि इंडियन एयरफोर्स की राफेल फाइटर जेट पहली बार विदेशी और धरती पर युद्धाभ्यास में भाग लिया है। IAF में 36 राफेल फाइटर जेट है, ठीक है, 36 राफेल फाइटर जेट है। इसमें एक या दो पायलट उड़ाते हैं। यह 50.1 फीट लंबी, यदि हम बात करेंगे चौड़े की बात करेंगे 30.9 फीट की और ऊंचाई 17.6 फीट है। उसके अधिकतम गति 1912 किलोमीटर घंटा है। लेकिन यदि हम बात करेंगे कम्बैक्ट रेंज में 1850 किलोमीटर रह चुका है। ऑपरेशन रेंज 3700 किलोमीटर है इसका। सेकंड जो आप इमेज में देख रहे हैं फ्रेंड्स, यह अधिकतम 51,952 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। यह एक सेकंड में 305 मीटर की सीधी उड़ान भर सकता है, सीधी उड़ान भर सकता है। यदि मैं बात करूं फ्रेंड्स, ये 305 मीटर की सीधी उड़ान भरने में सक्षम है। इसमें 30 मिमी की ऑटो कॉनिक लगी हुई है, इसमें ऑटो कैनन लगे हैं, जहां पर 125 राडर प्रति मिनट दागी जाती है। इसके अलावा इसमें 14 new high weapon system update गया है। इसमें AR2 and AR2 grounds and AR2 surface and nuclear weapon system को भी अपडेट किया गया है। इसके अलावा यह उन तरह की बम और न्यू वेपन सिस्टम को अपने साथ ले जा सकता है। तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में बड़ी बात है फ्रेंड्स। उसके बाद हम बात करेंगे दुनिया का बड़ा मिलिट्री ट्रांसपोर्ट विमान C-17 globemaster iii। यदि हम बात करेंगे भारतीय वायुसेना में इसे दो विमान क्रस भेजा है, तो इस भारी भरकम विमान को दो लोग मिलकर उड़ाते हैं। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, जिसमें दो पायलट और एक लम्बैट होते हैं, यह एक बार में 77,519 किलोग्राम वजन लेकर उड़ान भर सकता है। यह फिर 134 फिराफर्स की एक टेक या दो अपडेट के साथ ही उड़ सकता है। जैसे आपको बता दूं, रूस की हमारी जो सीरिया में अभी जो ऑपरेशन हुआ था, जैसे भूकंप आया था, उसमें यहाँ पर इसको C-17 globemaster 111 को इस्तेमाल किया गया था, जहाँ पर भारतीय सेना NDRF team यहाँ पर हेल्प करने के लिए पहुँचे थे। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है। 174 फीट यदि इस विमान की हम बात करेंगे फ्रेंड्स, जो आप देख रहे हैं 174 फीट लंबी इस विमान की ऊंचाई 55.1 फीट है, यानी 5 मंजिला इमारत के बराबर है। यह अधिकतम 520 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ान भर सकता है। एक बार में 4480 किलोमीटर तक जा सकता है। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, आसमान से अधिकतम 45,000 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। इस पर किसी तरह की हथियार नहीं होती है, ये सिर्फ परिवहन करता है। तो ये इमेज देखिए, इसमें कोई वेपन सिस्टम नहीं लगा होता है। ये परिवहन क्षेत्र में चीज़ों को एक देश से दूसरे देश में लगाया जाता है। कभी कभी इसको प्रेसिडेंट इस्तेमाल करते हैं। जब भी भारतीय जैसे हमारे PM Modi है, कहीं दूसरे कंट्री में जाते हैं तो ये भारतीय वायुसेना की इस मॉडल के साथ वो आगे बढ़ते हैं। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स यहाँ पर भारतीय वायुसेना की फ्रांस की युद्धाभ्यास के लिए दो देशों विमान भेजा है जो हवा में काफ़ी हद तक अपने आप को प्रूव कर चुके हैं। उसके बाद में यदि बात करूँ हवा में रिफिलिंग भी ये कर सकते हैं, रिफ्यूल भी कर सकते हैं। तो यह हवा में उड़ते हुए पेट्रोल पंप की तरह इनका नाम यहाँ पर जब बात करेंगे इंसुलिन 1178। इस विमान की उड़ान के लिए 6 लोग लगाया जाता है। यह अपने अंदर 1 लाख किलोग्राम मिलिट्री जेट को जो है ले सकता है, यानी कि उसके साथ साथ 1 लाख किलोग्राम मिलिट्री जेट की ये फ्यूल को भी भर सकता है। तो कहीं ना कहीं बड़ी बात में 152.10 फीट लंबाई विमान की यदि हम बात करेंगे तो इसका ऊंचाई 48.5 फीट होती है। यह अधिकतम 850 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ता है। एक बार 7300 किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है। अधिकतम 39,000 फीट की ऊंचाई तक ये जा सकता है। तो फ्रेंड्स आज का कुछ ऐसे टॉपिक था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। नाटो देश के साथ ये जो भारत का युद्धाभ्यास हो रहा है, कैसे हो रहा है, कैसे काम कर रहा है और आगे जाकर हमारे देश को क्या क्या बेनिफिट हो सकता है, वो सारा डिटेल मैंने आज के इस टॉपिक में चर्चा किया। फ्रेंड्स यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। ऐसे ही तमाम काम के खबरें के लिए फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए friends keep watching YT Manoj Kumar.